तो आज की हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss कर रहे हैं VVA Micro Programming और आज बात करेंगे recording micro and recording micro को change कैसे करेंगे, edit कैसे करेंगे, उसको applies कैसे करेंगे, इसके बारे में हम discuss करेंगे इसलिए अपरी computer screen देता हूँ और हम बात करते सबसे पहले recording micro के होगा अब recording macro को क्या है, अब देखे, बहुत सा लोग का confusion था, हमने study class में आपके साथ discuss किया था कि बहुत सा लोग बोलते हैं कि macros जो होता है, और record की गई को macro काते हैं, और जो coding करते हैं उसको VVA गाते है तो VVA एक programming language है, मैं पहरे भी clear किया था, और VVA कि फ्रू ही हम recording macro या coding macro जो भी करना होता करते है अगर record करते हैं तो भी VVA code ही write करता है, और हम भी खुछत ही write करें जैसे कि आप mouse में अंगली से type करते हैं तो आपको manual type करना होता है वही आपका voice commander खुद बहुत type करता है उसी तरीके से आपको कुछ program लिखना है तो आपको खुद से जाके code लिखना पड़ेगा या फिर आप mouse action या जो भी features apply करते हैं recording macro उसको code में convert करते हैं जैसे कि example हमें recording macro का on कर दिया और यहां पर लिखा name यहां लिखता हूं raw number तो name और raw number लिखने का जो code है तो इसने इस को क्लिक चीज़े पजलेगा तो बहुत इसमें code कर दिया यहां पर यहां पर हमने विया हुआ है यह recording macro जो रिकॉर्ड हुआ है यह खुद बहुत इसने coding कर दिया और हम भी code करेंगे तो इसी तरह का code करेंगे अब उसे दो question आती है पहली question कि जो हम recording करते हैं तो बहुत बड़ा macro बच जाता है पर code जिसी को देखिए अगरा मैं code लिखता तो हम simple सा क्या करते हैं हम लिखते है range a1 dot value equal to name फिर range दो लाइन में हमारा हो जाता है equal to log लेकि recording ने इसे कईसा है लाइन मना दिया ऐसा क्यों लेकि recording जो यूज करता है वो ऑफिस से language करता है जिसा आप बाल जिए बहुत आपको शुप्ती वांगनी है तो फोन पर बोलना है तो जो बहुत बोर्निंग मुझे कल नहीं आओंगा मुझे प्राना काओंगा बास हमता मुझे जी लेकि बहुत नहीं को बोल जिए ठीक है मुझे एक अप्लिकेशन लेज़ो लीड अप्लिकेशन लेज़ो तो लीड अप्लिकेशन के पूरे पेस्ते आप तो जी लिख देंगे कि बहुत कर्शिप्ती चाहिए पूरिक पूरिक पूर्मा फॉलो करना परेगा ना तूरा मैनेजर पूरिक नेम्डेट्स अप्लिकेशन लेकिशन लेंग बेज वह गया जो रिकार्डिंग यूँ होता है उस अपिस्टिल लेंग बेज होता है जम और करते हो तो जिसना चाहिए उसना हम लिखते हैं बाक्सिफार तो लिखनी की जुरूर्द नहीं है अब दूसरा क्वेशन इसमें आता है कि जब रिकार्डिंग मैक्रो खुद दो खुद मेरा मैक्रो रिकार्ड कर देता है इसका यूज क्या है मतला कि हम सिब मैक्रो को सीखें क्वेशन इसके रिकार केरें ओरना क्रना कि मेरे खायर से जहां तक मिने थोड़ा वूट इसका सथिकर तो ऊष्मेर करा है तो सबस्तों मेरे खायर से जहां तक मिने दो थोड़ात बहुत रिकवर्डिंग मैकरो 2009 हिइं होता है इकनफी नहीं कर्तियाए तिए प्रप्रप्रशन नहीं लगाता है, लूपिंग में होता है, रिप्रटेशन में होते हैं, तो बहुत साज चीज़ नहीं होते हैं, मतलब समझगे कि 5-7% हम यूज कर सकते हैं, बाकिन 50% हम उपको खुद लिखना पड़ेगा, तो फिर इसका प्रपस क्या है, अभी तो समझ ग आपको copy paste करना नहीं आता है, तो आप क्या करेंगे, recording करेंगे, copy करेंगे, paste करेंगे, या paste special करेंगे, या go to a special करेंगे, कुछ भी करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके पास इसका code आपको यहां मिल गाया है, तो आगे चल कि अच्छा कुछ ऐसा option भूल गया है, जो कि आ आपको bbba के फूर लगाना है, एक्छल का टीचर्ट है, तो आप यहां पे इसका इस्तमाल कर सकते हैं, जी, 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 अब इसमे अगला question आता है, कि जब हम सीख जाएंगे, सब तो आपको यूज नहीं होगा, जी, नहीं, शीष्रे के वाहाद भी यूज से यूजम करते ह लेकि इसको ऐसे नहीं बताएंगे, तो लिएक एक गामपल के साथ बताते हैं, मार्टी जी, तो वह से परहा रहा हूं, मार्टी, मैंने पास एक डेटा है, जो आपके सामने दिख रहा है, ठीक है, बुझे इस डेटा को फाइल बनाके mail करना होता है, जी, पैसी फाइल, मैं में बनाके अलग करना होता है, जी, अब यहाँ पर एक question यह उसके आता है, कि अगर हम ऐसा कोई macro बनाया है, एक बार run करें, तो मुझे पूछे month name, मैं month name दाल दू, पूरी file को copy करें, एक नई sheet के paste करें, फिर वो sheet को एक नई file में move करके, एक location में state करें, जी, इसके लिए coding क हम यहाँ पर recording कर गया है, हम यहाँ पर record macro पर जाते हैं, and okay करते हैं, और micro recording करते हैं, हम इस्ट्रा mouse moving नहीं, फोई extra homework मत कीज़ेगा, जी, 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 और code में आ जाएगा, हर बाव इस्ट्रा काम करेगा, जी तो वो भी हो जाएका, सारे extra record करता जाएगा, जी, जी हम इसको select क अब यहाँ रखेगा, कभे भी आप mouse से selection मत कीज़ेगा, mouse से select करेंगे ति particular area select होगा, तो selection जी से करेंगे, control, save, right arrow, and down arrow, और filter के अंदर की copy करना है, हम direct copy नहीं करेंगे, तो कभी कभी क्या होता है, filter के पीछे पर data भी copy हो जाता है, तो control G हम special पर आते हैं, visual sales only, अब इसको copy कर अबरे पास और यह दो सीट है, फिर भी है एक नई सीट आड़ेगा, क्यों, क्योंकि अभी है, लेकि हर पास दो सीट होगी, मैं तो foundation हो जाएगा ना कि मैकराणिक गने देपर चेक करना होगा, सीट नमर टू होना चाहिए, फिर इसका सीट का नाम देते हैं हम अपरेल, फि और फिर उस workbook को save करते हूँ, अपरेल नाम देते हैं, और इसको close कर रहता हूँ, इस वन पर जाता हूँ, पताता हूँ, अब देखे हमें मैकर तो बना घिया लेकिन मैकर रण नहीं होगा, रण में होने के पीछे region क्या है, क्योंकि इस मैकर में बहुत सारे ऐसे code है, जो की डाइनमिक नहीं है, इसलिए वही बताता हूँ आपको, तो से पर आटो फिल्टर, दो तो वहाँ फिल्टर लगा हूँ ह जो कि इसलिए ना, और एक फिल्टर हटा देता हूँ, तो आपने देखा कि फिल्टर की इसलिए ए 1 पे लेके 504 को लिया हूँ हूँ, अब एकस्सीट में जाके देखेंगे कि हमने जब फिल्टर लगा था, तो हमने देटा फ्लेक्स नहीं किया, फिल्टर लगा दिया, मतल सब्सक्राइब सेट 7.flex क्यों ? क्यों यहां पर दिखिट एड हुआ है वान सर्थ जब भी शीट एड होगा और तुम पर दिखिट 7 नहीं होगा न एट ना इन तेम ऐसे बहुत तरह सेट शीट है क्या जा जी जी यहां से यहां पेकि अक्टिवीट को लिया और यहां शेटसेवने के ज़गा पर टेट से देटा हूं यहां भी अक्टिवीट हो जाएगा यहां से आगए अक्टिवीट.mole आगया, शेख, लोज, विवन, सिर्वेश दे, और फूटर, सही है? जी. ठीक है सर्थ? जी. अब यह मैंको आप प्रटेक्स भी वर्ट करेगा, लेकिन सिर्फ अप्रेयल के लिए. अचा. बैसा तो मुझे पूछे, तो पूछने का कोड मुझे यहां देना पड़ेगा. कि M equal to input box please enter month. अब input box क्या है? एक box एक pop-up देगा. ठीक है? हाँ. अब यहां पर मैंने दे दिया M. और यहां भी दे दिया मैंने M. और यहां M डारेक्स नहीं दे सकते. क्योंकि inverter को मामें है न, जी मिर्ग हमां से बाहर करना परेगा हमें. इस अरी को समन्द में है. शर्या को समन्द में नहीं है. शर्या कि मन भी आया आपको. अब सब्सक्राइब यह आपने M क्या दिये? M क्या है मेद़? इन एक वेरियवल है। वेरियवल है। इसे आप mathematics बनाते हैं, एक्स वाइज लेते हैं न? हां। क्यों लेते हैं? अच्छा क्यों लेते हैं सर्थ? मतब एक.. क्या वो कि श्पोड़? Mathematics formula में आप एक्स वाइज ऐसे ले लेते हैं न? श्पोड़? यहां मुझे एक्स चाहिए, वहां हंडेट से वहां पर हमें एक्स लेते हैं। उसी तरीके से Temporally Saving Location, M ठीक है न? इंपूट बॉक्स की दी गई वैलू M पे स्टोर हो जाएगी। अब मुझे जहाँ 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 चाहिए, मैं वहां वहां से M को कॉल करनेगा। जी जी ठीक है? हाँ जी अब यहां पे मैंने N% क्यों लगाया? N% लगाने के पीसे reason ही है कि मान लिज्जे की एमरा path है, C drive में इस तरह से C drive 2020 और यहां पे में इसमें मुझे यह नहीं देना है और मुझे यहां पे दिया हुआ है file name 123.123 और मुझे क्या करना है कि दोनों को मिलाके एक path होनाना है हम इसको select करेंगे N% देंगे इसको select करेंगे फिर N% देंगे और इसमें dot excellent x देंगे हो गया sir अच्छी हाँ अब यहां तो आपने देखा मैंने O3 दिया है अब मैं इसको inverted कहुआ हम मैं O3 देंगा ते क्या होगा O3 dot x देंगे O3 की value नहीं आएगी O3 आजाएगा इसलिए हमने इसको N% से बाहर किया तो सेम यहां भी था कि अगर इसमें हम यहीं पे लिख दे M dot excellent x तो क्या होता है कि M नाम का ही 5 बना देता इसलिए हमने इसको inverted कहुआ से बाहर किया और combine किया तो कि यहां पे उसको inverted कहुआ से बाहर रखना होगा अब मैं इस मैक्रो को रन करता हूँ मैक्रो को हमने मैक्रोफोर है ना लखिया रन मैंने यहां पे दिया आप देखिए सबरी नाम का मैक्रोफ बन के त्यार हो जाया यहां देखिए अगर आगे कि मतलने कि मैंने कुछ को डिलीट किये कुछ को एड किया हमें इतना को लिखना ना पर तो recording micro को अगर VGA programming सीख लेंगे उसके बाद भी यूज है ताकि हम अपने हिसाब से कम से कम typing कर सके कम से कम programming कर सके कम प्रोगामिंग कर सके हाज जी समझना आ गया? हाज जी तो recording microse क्या है, क्या benefit है, कभ यूज करेंगे, किस-किस के benefit है, और कैसे उसको added करेंगे, समझ्ज में आ गया? ठीक है समय अब चाहे record की कई micro है या code कई की micro है उसको run कैसे करेंगे, और यह इंपोर्टेंट है तो यहां, मायक्रोज के अंदर में, हमारे पास, run करने का उसुद्धा है, select की, run कर लीजिए या इसके अलावा, आप इसके option पे जाके, इसका shortcut बना करेंगे अब मैं, सब control सिफ Q run, प्रेस करूंगा, तो में, मायक्रोज 1, run हो जाएगा यहां आप बटन की जरीवी कर सकते हैं, डेवलपर पैड में, insert में, हमारे पास, form control form control को select करके, drag किया, तो यहां आपके सामने, assign macro आ गया, अपना macro चलेक किया, और assign कर दो अब इसके उपर बटन हो आना है, तो click किजिए और change कर दीजिए, कि get data ठीक है, लेकिन यहां यहां नीचे दो form button है, एक नीचे यही बटन है, इस पर active control करते हैं, इस पर code करना पाता है, हमने select किया, और इस पर हमने double click कर दिया, यहां पर लिख दीजिए, macros, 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 आपको type करते हैं, बस इतना है, बस नाम, बस नाम, जो नाम होतार macros, macros, ठीक है, या आप ग्राफिकल साथे, पहले इसके मैं edit कर दीजिए, यहां पर edit, इसको change कर सकते हैं, अगर आपको माल लिजिए कि कोई graphical चाहिए, यहां पिक्चर्स पिस आते हैं, या कोई sap आपने define कर रखा है, जैसे मैं edit station में गया, sap में गया और मैंने एक angle join किया, इसको अच्छे से format किया मैंने, ठीक है, और इसमें बेरते है, get data, बस अबरा कर लिजिए इसको, अच्छे से format अब के और अगया है या वोई आपने stick कर लिए हूआ, इसके कर लिए मैं करेंगे, right click, assign macro, select किजी अब इसके click करते हैं, इसके click करते हैं, इसके click करते है, इसके click करते है, इसके click करते है run हो जाए, जो हमना है sir? हा सर. तो इसका यूज आप कर सकते हैं तो अब आपको क्या करना है रिकॉर्डिंग मैक्रो का यूज करना है और मुझे तक्रीबन तीन या चार इंग्जाम को आपको देने हैं रिकॉर्डिंग मैक्रो अच्छिंग